असल की सेह प्रायोचक है यूरो अल्टिमिट रॉलाइबी ओग्राइजेशन पावर बाई अमुल माचो बड़े आराम सेख और प्रस्तित करता है एटाल मीजिक माई सॉंग माई स्टॉरी आज के बाद अगर मैं कभी डॉक्टर के पाँ जाओ तो मैं इस चीज का बहुतर ख्या लग्राइबी जो वो दवाईया लिख रहा है जो टेस्ट लिख रहा है वो मेरी बिमारी से सम्मंदित है भी कि नहीं है ये वो संदेशे हैं समाज के लिए महिलाओं के लिए स्वास के लिए जो डॉक्टर्स को भी सजख करते हैं और एक आम आदमी को भी ये पताते हैं कि ये देखना पड़ागा कि डॉक्टर्स लंबा इलाज करते हैं महंगा इलाज करते हैं ऐसे डॉक्टर्स के पास में कि यह मेसेज देना चाहिए कि जो अच्छी पॉलिटी का और सबसे सस्ता मौली को लो उसमें डॉक्टर उसको बात किया जाए प्रिस्काइब करने के लिए इससे पूरी जो पुब्लिक है इंदुस्तान की गरीब जनता है वो बेनिफिटेड होगी कि अच्छी पॉलिक गरीब जनता को महिया करवाना चाहिए तो इस शो को देखने के बाद हो ऐसा लगता है कि यह ड़ीब जनता को महिया करना चाहिए बनकि और जगा दिन चीजों को परसना चाहिए तो उस लगत खुराब हो सकते हैं और आप एक ही ब्रेस्टों सबीकर नहीं रन सकते कासी हाथ तक अलगी काम ठीटा से रहा है तो भी पेन को और आगे बढ़ें और बहुत अच्छा प्रोगम ही इसको अच्छे त्वीके से पेश किया हैं लेकि यह मेरी गुजारशा कि इसको ब्रॉडर एस्पेक्ट में लेकर इसके पीछे कारण क्या है इसको अच्छे लोग भी हैं उनको इसमें सरफ फरक डालना है यह नहीं सोच के चलना की सारे ही डॉक्टर ऐसे करते हैं यह बहुर अच्छी बात है कि वो इस चीज़ को सारे को सारे की वरिश्टी में एक्स्पोईयर में लिखे आ रहे हैं जिसके साथ अवेरनेस पॉबलिक की बढ़ेगी और उनके अपने हेल्थ मसभार ज़ादा चाहुए नमस्कार, ABP News में आपका स्वागत है, हमारे साथ मौजूद है आमर खान, जैसा कि व्होगादा किया था और आप इसकारिक्रम को हमारा खास कारिक्रम अशर इसे आप ABP News और ABP माजहा पर देख सकते हैं आमर आपका बहुत-बहुत स्वागत है ABP News पर, ABP माजहा पर आपने लोगों की प्रतिक्रिया निदेखिए जो जन्ता है वो हुश भी है और यह भी समझ रहे हैं पिए लेकिन डॉक्तुर इतना खुछ नहीं है उन्हें यह यह प्रतिक्रिया आपको मिल रहे हैं कि जनता खुश है लेकिन डॉक्टर नाराज है दरसल जनता तो जो हमें रियक्शन आ रहे हैं इस शो के बाद इस एपिसोड के बाद जनता जनता से तो सारे अच्छे रियक्शन आ रहे हैं डॉक्टर से मुझे दो या तीन किसंद के अलग अलग रिस्पॉंस जा रहे हैं एक तो ऐसा रिस्पॉंस आ रहा है हमको उन डॉक्टरों से जो खुद इन चीजों से परेशान हैं जो खुद कट प्रैक्टिस नहीं करते हैं जो इमानदारी से अपने पेशिंट को ट्रीट करते हैं तो ये जो अच्छे डॉक्टर्स हैं जो अच्छा काम कर रहे हैं कट प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं इनका जो रिस्पॉंस आया है मुझे उनकी चिट्टियां आई हैं उन्होंने मुझे शावाशी दी है उन्होंने कहा है कि हम ये बहुत सालों से इस उल्जहन में थे कि हम इस समस्या से कैसे निकलें कोई इसके बारे में बात नहीं करता इसका कोई खुलासा नहीं करता तो मेरा उन्होंने शुक्रिया दा किया है कि मैंने हिम्मत दिखाई कि ने बात चीज़ों के बारे में हमने बात चीज़ की तो वह डॉक्टर्स हैं उन जो नहीं चाहते कि ये शारी चीजे हो वो चाहते हैं कि पिछले 10-15-20 सालों से जो एक लेबल लग लग रहा था जो लोग नाखुश थे उनसे ये तरह से बहुशा हो तो ये शारी आप ये शा नहीं है. वो चाहते है कि जो डॉक्टरी का पेशा है वो जड़ाद पेशा हमेशा माना जाता है और जो एक डॉक्टर को हम भगवान के रूप में देखते हैं वही रूप दुबारा एक दफा दॉक्टरों का एक दिलों में छोगों के दिलों में फिर आए. ये अच्छी कर दो को चोड भी पहुंची है उनके जजबातों की मैं इजद करता हूं उनकी जजबातों की घ्सत करता हूं यह कि अगर आप फेल्म इंड़स्टी के बारे में भी कल को कुछ कर सुछ है तो मुझे उस सच भी होगा तो मुझे जदू को भी कहीं मन तो रहें कि घलत अले कि म पर इसे रहे हैं और तो अच्छे डॉक्ट नहीं को जो नहीं कि वह नहीं और उन्हारे बाकाइदा तीम को आपर बहुत ही बहुतरी पहले दिखाया है दॉक्टर देवी शेटी बॉलाटी और दॉक्टर समेश शर्मा तो हमने अच्छे डॉक्टर का उधारन खूद दिया है उनसे लंबी-लंबी बाचीत की है और कितना अच्छा काम कर रहा है वो हमने दिखाया है और शो के दौरान लगातार मैंने कई दफ़ा कहा है कि सारे डॉक्टर्स ऐसे नहीं है बहुत सारे डॉक्टर्स हैं जिनकी दिल में मुरीज का जो दर्ग है वही एहम है और वो इसके लिए बहुत कुछ पर लिए है उसके लिए सलाम करते हैं तो हमने बाकादा ये अच्छे डॉक्टरों की बात किया अब एक तीसरा रिस्पॉंट भी आया है जो डॉक्टर्स बहुत ही नाखोश है मुझसे उनका यह कहना है कि यह का प्प्रैक्टिस होती ही नहीं है जो डॉक्टर्स है उनसे तो कई सालों से हमें यह बात पता थी कि ऐसी इस किसम की cut practices होती है अस्पितालों में बहुत बहुत ज़ादा होता है कि पेशिंट को डराया जाता है ताकि वो जल से जल treatment शुरू कर दे आईस्यू में हमारे पास तो actually हमने जो शोव पे दिखाये बहुत कम है बहुत कम है बहुत pieces आएं हमारे सामने वह बहुत भाषायों ने जो कोरेक्स सिर॥ है, या राईजीन है, या लीफिफ्टीटु है, इस तरह की दमाएं जो आम तॉर पर लोग लेते हैं, ये दमाएं फालतू हैं, बेहसर हैं, ये एक सरकारी रिपोर्ट कहते हैं, ये हमाई रिपोर्ट देखिया हैं. क्या आप खासी भगाने के लिए को रेक सिरप लेते हैं क्या आप लिवर मजबूत रखने के लिए लेते हैं, लिव 52 सिरप मज़ने हम आप अगर जवाब हाँ है, तो बंद कर दीजी येसब क्योंकि ये सभी दवाएं बे असर और स्पालतु की है ये दावा प्रहान मंत्री के उच्छसतर ये एक्सपर्ट गुप का है इस गुप में शामिल है नरेश्ट रहान और देवी शेट्टी जैसे देश के मश्यूर डॉक्टर इसी गुप की रिपॉर्ट में पता चला है कि डॉक्टर अक्सर ऐसी दवाईया मरीजों को लिख देते हैं जिनका उसकी बिमारी से कुछ लेना देरा नहीं होता प्रीवी पर ऐसी दवाओं के विग्यापनों की भरमार है जो ये दवा करते हैं कि इस दवा के लेने से आप चुस्त दुरुस्त रहेंगे आपके खासी तुनंत चुम अंतर हो जाएगी वग्यारा वग्यारा इसके ग्यारा विट्वन्स अर जंसे मुझे चुस्त रखे और कैल्शियम आयन जैसे नौ मिंद्रीज मुझे मजबूत और स्वस्त बनाएं इसलिए मैं रहता हूं चुस्त बहुत अंद्रस्त तो आप रिवाइट लेना कब शुरू कर रहे हैं लेकिन टीम के एक्सपर्ट गुप ने ऐसी दवाओं को न सिव गयर ज़रूरी बल्कि फाल्तू तक करार दिया है इस गुप ने अपनी रिपोर्ट योजना आयो को सौपी है योजना आयो के अध्यक्ष खुद प्रधान मंत्री होते है इसमें दाइजीन जेलुसिल जैसी दवाओं को गयर ज़रूरी बताये गया है दिकसूल और पॉलिबियोन जैसी दवाओं के बारे में कहा गया है कि इन में बे वज़ा के विटमिन्स है कोरिक्स और लिफ 52 जैसे सिरप को फाल्तू करार दिया गया है योजना आयोग में सदस से डॉक्टर सेईदा हमीत के मताबिक डॉक्टरों और दवा कंपनियों के गठ जोड की वज़ा से ही ये दवाओं मरीजों को लिखी जाती है योजना आयोग की ही एक कमिटी डॉक्टरों के लिए सक्थ दिशा निर्देश तयार करने में भी जुटी है ताकि मरीजों से खिलवार ना हो सके टिटोरिन पनिश्मेंट्स क्योंकि दवाओं का मामला ऐसा यह है कि उसमें तो आप मौत से खेले टी-एम के एकसपर्ट डुका कहना है कि हर साल ऐसी फालतू दवाओं पर लोग करोरो रुपे फुट देते हैं कोरिक्स की सालाना बिकरी करीब 136 करोर रुपे है जबकि ये फालतू का सिरफ है तेंसिकल कफ सिरफ की बिक्री 124 करोर 31 लाख रुपए है जबकि ये भी फाल्तु है लिफ 52 की सालान बिक्री 95 करोर 85 लाख रुपए है और ये भी बेकार की दवा है बिकोसूर कैपसूर की सालान बिक्री 92 करोर 48 लाख रुपए है जबकि ये भी फाल्तु है डेक्स औरेंज टॉरिक की सालाना विक्री 77 करोर 4 लाख रुपए है जबकि ये भी घट्या है कॉंबी फ्लेम टाब्लिट की सालाना विक्री 76 करोर 3 लाख रुपए है जबकि ये भी फाल्तु है डाइजीन की सालाना विक्री 63 करोर 49 लाख है जबकि ये बेवज़ दी जाती है पॉली बिरॉन की सालाना विक्री 94 करोर 24 लाख रुपए है जबकि ये भी पाल्टु की ही दवा है जेलोसिल MPS की विक्री 53 करोर 25 लाख रुपए है जो बेवज़ दी जाती है रिवाइटल की बिक्री है तिर्पन करोड नौलाग रुपए जबकि इसका असर भी कुछ नहीं होता हैरत की बात तो ये है कि ऐसी दवाईया खरीबते वक्त लोग डॉक्टर की सलाह भी लेने की जहमत नहीं थाते हैं संपन लोग हैं अगर वो छोड़ने तो जो गरीब इंसाने तो संजीगा कि ये सफेव नीली ये क्या है दवा वो तो गरीब आदमी जर मौत और जिंदगी के शिकंजे में होगा तो वो तो वहीं जाएगा चाहें उसके लिए उसके लिए कंगाल हो जाएं तो हमको सब को एक के लिए एक हिंदुस्तानी अपने आपको थोड़े वक्त बाद एक डॉक्टर समयने लगता है को कुछी से भी पूछो घर में किसी का पेट कराब हो जादे ये दुवाई ले लो जी तो ये सही बात है कि यूसलेस या इर्रैशनल यूस मेडिसिन की हो रही है सारा दिन डॉक्टरों की संस्था इंडियों मेडिकल असोसियेशन का कहना है कि ये रिपोर्ट सरकार के पास है अब इस पर फॉरंग कारवाई होनी चाहिए ये इश्यू जो है ये ड्रग कंट्रोलर अफ इंडिया के अंतरगत आता है उनको अगर कोई भी मेडिसिन जो की इल्लीगली बिना यूज बिना यूज के अगर मार्कित में किसी ब्रैंड से बेची जा रही है तो वो ड्रग कंट्रोलर को उस पर कंट्रोल करना चाहिए उसको रोपना चाहिए तो अगर गवर्मन्ट की कोई गूरुप ऐसा कह रहा है प्लाइन कमिशन इस बारे में बात कर रही है तो आइम शूर ड्रग कंट्रोलर को इसको एक्शन लेना की दवाईयों को पैक्ट्रोल पर ही नहीं बलकि देश में मौजूदा हेल्थ सिस्टम की समीक्षा भी की है और यह तब होगा जब एक्सपर्ट गूप की रिपोर्ट पर अमल किया जाएगा क्योंकि यह रिपोर्ट भी सरकार को सौप एक कई दिन भी चुके हैं लेकिन किया कुछ नहीं गया है आप दुचिस को आप लुक सबनकिन का इंतजार कर रहे हैं वह थें विजना में हेल्थ का आकार होगा चैप्टर जो हेल्थ पे होगा तब उसमें इन सब बातों का मिचोड आएगा और अजर नजरिये को उसमेंए को लेके और उससे पूरा जो हल्थ परेडाइम है उसको बनाना, बना रहे हैं। बिलकुल ये बहुत ही सप्राइजिंग और शौकिंग चीज हम देख रहे हैं। इसा चाहते हैं, बहतरी चाहते हैं और नहीं चाहते हैं। दौक्टर के के अगरवाल। सबसे पहले मेरा आप से सवाल। हमने अभी रिपोर्ट दिखाई। ये पुधान मंस्री के एक की जो एक्सपर्ट गुप्था उसने रिपोर्ट बनाई है। ये रिपोर्ट बताती है कि कितनी सारी ऐसी दवाई हैं जो फाल्त हुएं, बेकार हैं। कि उसके बावर जो डॉक्तर इन दवाओं को लिख रहे हैं। तो Immune Medical Association के इसके बारे में कुछ नहीं कर सकता। तेखिए एक ये जो दवाईयां जो आपने दिखाईयें दिख रही हैं। ये मैं मानता हूँ कि rational use of drug होना चाहिए। एक दवाई जो market में आती है, वो कैसे use होती है। 30% जो है professional doctors लिखते हैं। उसके इलावा 70% जो दवाईयां हैं या तो वो unqualified quacks लिखते हैं। या उसको लिखता है एक patient जो उसके पास पुरानी prescription होती है, जो 10 दिन के लिए दवाई लिखती है, वो उसके साथ चलता रहता है। या कुछ chemist लोग या patient खुद जाकर दवाई लेता है, क्योंकि ये over the drug counter ते drugs मिलती है। तो मेरा कहने का सिरफ ये ताक पर है, कि जो professional लिखता है, वो मैं अमिर साब जो भी बताना चाहता हूँ, कि वो पूरी intention के साथ अपने दिल से और उसके मन में सरफ एक ही बात होती है, कि उसका patient ठीक होना चाहिए, क्योंकि मेरे लिए एक professional doctor के लिए उसका सबसे बड़ा commission वो है, कि उसका patient ठीक हो जाए, क्योंकि यही एक मेरा advertisement का त private doctors ठीक करते हैं, क्योंकि सरकार के पास इतने सादम नहीं है कि उनको ठीक परवाए, तो मेरे एक private जो इतने professional doctors है, उनके लिए सरफ एक ही तरीका है, वो है, कि वो मरीज को ठीक करें, ताकि दूसरे मरीज उसको बताएगा, उसी तरीके से मेरी advertisement होगी, तो पूरे मन से वो अ क्राम है, उसको बंद करना, जब एक नहीं दवाई मार्केट में आती है, तो एक central drug organization है, जो उस दवाई को देखती है, उसके उपर अमल होता है, उसके उपर clinical trials होते हैं, उसके बाद drug controller आता है, जो इसको लाइसन्स देता है, और उसके बाद जो state drug controller है, उसको manufacturing कराता है, इस इसमें doctor सो कहीं भी साथ में नहीं है बीच में, जी, डॉक्टर चांद मौन गुलाटी जी, आपने नरेमर सैनी जी कोच सोया, उनका यह कहना है कि doctor इसमें कहीं बीच में नहीं है, doctor से 30% ऐसे doctor है, जो इस तरह की दवा लिखते हैं, और वो भी अच्छी intention से लिखते हैं, तो commission जिस आप report की बात कर रहे हैं, यह दूसरी report है, 2006 में exactly एक commission बना था, जिसका नाम था national commission on macro economics and health, उनके दो co-chairmen थे, एक health minister साब थे और एक finance minister थे उस time के, जितनी भी दवाईयों के नाम आपने अभी बिना हैं, यह 10 की 10 दवाईयां 2006 में भी यह कही गई थे, कि यह बिल्कुल बेकार हैं, पर इसके बावजूद भी अब 6 साल हो गए हैं, तो वो पहली commission की report को पता नहीं कहा, ताक में फेंक दिया, अब एक नई report आ गई है, तो इससे तो government की मन्शा के ओकर बहुत दाउट है, एक तो मैं यह आपको बताना चाहता हूं, अब दूसरी पार्लिमेंटरी कमेटी अन हेल्थ की एक 88 पेज की एक रिपोर्ट चपी है, जिसमें डॉक्तर्स के जो रोल है, उसके उपर काफी उन्होंने गहराई से देखा है, और उन्होंने क्या कहा, उन्होंने ड्रग कंटोरर जनरल से, बयालीस नई ड्रग्स के सारे दस्तावेज म से, द्रग कंटोलर महोदे ने, डॉक्तर के ऑपीनिन मागे, और मैं उन्होंने बात कर रहा हूं जो चोटी मोटी जगा प्रेक्टिस कर रहे हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूं जो और अल इंडिया इंस्टीट अ मेडिकल साइंस में प्रोफेसर हैं, या पोस्ट ग्रेजुए कि उसने क्या निकला, देख ते 10 किंप लुकी ते लुकम्अ नहीं निकला, आपनी्ही प्रॉपींग्तों ढाई सीज्ड़ अपनीन, भीजड़े लीक्टर श्युक आपनी तो और डॉक्तर्स की मिली भगत है तो इसे में ये बात मानने के तयार नहीं हूँ के डॉक्तर्स इंवाल नहीं है ये बात मानने के लिए तयार नहीं है डॉक्तर गुलाती की डॉक्तर्स जिम्मेदानी है और कहीं इसमें शामिल नहीं है Dr. KK अजवाल भी हमारे साथ मौझगे Dr. KK अजवाल Dr. KK काफी संख्या है Dr. KK अज़ागी जो सत्तेमेज़ जयते का शो आया उसको लेके वो नाराज है जब कि लगातार हम जब डॉक्टर से बात करें अभी हमारे शो पर भी Dr. गुलाटी मौझूद है और आपसे भी से पहले हमारी चर्चा हुई है, हमारे शो के दौरान, मानते हैं वो कहीं है कि इस तरह की कमिया है, फिक फिक नराज़गी क्यों है सत्मेर जहते के शो से, ये दमाएं जो है ये फिर भी लिखी जा रही है, जब कि 2006 में ही बता दिया किया कि ये दमाएं बेकार ह नराज़गी, मेडिकल प्रफिशन को जो नराज़गी है अमीर खां से, उसके कुछ बेसिक पॉइंट्स हैं, पेला पॉइंट यह है कि जब भी आप कोई भी न्यूज दॉक्टर के अगरेंस में दे रहे हो तो उनका पक्ष भी साथ में लो, जितने भी केसी नराज़ को बाखा कि बागर भी नाराज़ दूसरी चीज जो है कि आपने कहा तो ऑड़ाय नहीं लिखते, आप जब लोग लिक रहा हैं बजाव मिल्टी नहीं, जब पॉइंट बजाव मिल्टी नहीं, जब लोग दोवाव पी तो आप इस बागर आएगे अबब, अभी इस प्रोगरम प्रोगर्म प्रोगर्म में प्रोगर्म के नहीं को लगा कि दॉक्तर प्रोगर्म के में फिर सजरी केरण कि हम यह कहते हैं कि प्रज़ए के दॉक्तर fear operate on आज Class at all in इंडिया में 50-50 marketing agents वो marketing agents जो हैं who जहाखे commission बाड़ते हैं डॉक्टर नहीं बाड़ते हैं, डॉक्टर नहीं लेटे जो system है उसके आटक करो ता-बॉक्टर्स के उपर में जहाँ के सवाल है इन दौाईयो बारत के अंदर में उन्ने इसको बैंन नहीं किया इसका मतलब है कि यह दवाया फाल्टू नहीं है अगर यह फाल्टू होती है तो सरकार इसको बेहन कर देती है अगर यह दवाया को एक्जामपल लेके चलो हमारी कंट्री में B12 की डेफिशेंसी बहुत जादा है वेजिटेरियंस के अंदर में उनको B12 की डेफिशेंसी दूर करने के लिए बीकम्पलेक्स काई अब आप सिर्ण बेकल्सू को नाम ले रहा हो बिकल्सू जैसे कंशे का मदार कंपनिया है जिसको एडवांपेज मिल जाएगा कि बेहन होई यह बाकी चलेंगी अगर आप लेके चलेंगी अगर लेके चलेंगी और आप इसको बहन नहीं क अब लेकि इससे तो यह साबत होता है कि दवा घलत है दवा फाल्तु है यह रपोर्ट दोजाचाय में आगे क्यूंकि सरकार ने बना नहीं किया है इसले डॉक्तर लिख रहे हैं यह बेन हो भी नहीं सकती यह दौजाय नहीं सकती आप की गशत को को डियुझे को चलिसीन को बैम नहीं कर सपते जहाँ तर लिफ टिलू का सवाल है उसके एकसपर आइर वैड है एले पर आप टेश कर रहे है कि यह फाल्स-रुज यह चार बार इस पर आमर कुछ कहना चाहते हैं, अब आप डेक्स ओरंज के ओपर अटेक कर रहे हों कि डेक्स ओरंज खराब दबाई है, यह एक आइरल शिरप है, आइरल शिरप जिल लोगों को फुल डोज, ओरल सप्लिमेंट तॉल्रेट नहीं होता, वह पर हमारे को लिक्वेट शिरप खरते हैं, वह आइड यह एक वर्ण देते हैं, आइरेंट फेमेंट क को, गौष्ट प्रेगनेट फिमेल अनको आप जे wanna अनको फॉलिक देते हैं, हम धिक अभियान चलाया आख आप तर बेटा कि हम उनको डीवांद कर रहे हैं सारे बच्चों को, तो यह कुछ पॉलिस्ए उनके ओपर बेस होती है, जब हम देखते हैं कि वहां की जो एक पर्टिकॉल पॉपुलेशन है, उनको किसी ची कमी है, इस चीज को आप प्रफेशनल ओपिनियन नहीं देजिए, इसके ओपर ऐसे अटाइक मत करिये। दिखी ऐसा है कि जो दो हदार चे में फोट आई थी, उसमें भी सारे एक्सपर्स थे, वो कोई बाहर के लोग नहीं थे, और उसके उपर काफी चर्चा होई थी, पर वो अल्टिमेटली ड्रग कंट्रोलर जनरल का काम था, कि उनकी एफिकेसी और सेफ्टी के ऊपर वो देखे है, वो उनोंने किया नहीं, अब वो ही कि वो ही दवाईयों का फिर से दूसरे कमिशन में या कमेटी में जिकर आ रहा है, तो अब ये 2006 से 2012 तक क्या आ रहा था, दूसरा ये है कि हमारे देश में एक तरीका है एफिकेसी और सेफ्टी को टेस्ट करने का, और उसमें जो है वो पारलेमेंटरी कमिटी की तरफ ले जाना चाहता हूँ, जिनों ने ये कहा है कि 33 परसेंट दवाईयां, आई रिपीट, 33 परसेंट दवाईयां जो भारत में उनके रेंडम में आई, रेंडम सिलेक्शन में आई, उनके ओपर कोई क्लिनिकल ट्राइल नहीं हुए, और अगर इस बात पर किसी को डाउट है, तो वो पारलेमेंटरी कमिटी के रेपोर्ड को पढ़ें, उसनों के नाम लिखे हुए है, इन डॉक्तर्स में रेक्वेंड किया हुआ है, वो लिखा हुआ है, और ट्राइल क्यों नहीं किये, इसका कोई जिकर नहीं है, इसका जब उनोंने सब बुचिया मिनस्रेव हैं, जिए टोन के बास में कोई जवाद है इस बात का, यह तो हैरान कर देने वाले आमे बात है, यह बात है, लेकिन मैं डॉक्तर अगर्वाल से एक-दो चीज़ें पूछना चाह रहा हूं, दॉक्तर अगर्वाल, मुझे यह बताईए, आपने मे आपका प्रेसेप्शिन खलत है, क्यूंके हमने डॉक्त्रों को अटैक नहीं किया है, अगर आप वो ग्राप करते हैं, अगर आप पूरी ओने वीज़े, मैंने आपकी बात काटी नहीं थी, आप मेरी बात सुनिये, हमने डॉक्तरों के खिलाफ कुछ नहीं कहा है, हमने उन जो गलत डॉक्टर कर रहे हैं या जो जिनकी नियत ठीक नहीं है अगर आप ऐसे डॉक्टर हैं जिसकी नियत ठीक नहीं है तो आप अटैक्ट फील होंगे अगर आप ऐसे डॉक्टर हैं जिसकी नियत साफ है आपको अटैक बिलकुल फील नहीं होगा क्योंकि हमने साफ अपने तो अब बिल्कुल गलप का है इसमें? आपने बिल्कुल गलप नहीं का, कट सिस्टम बिल्कुल बंद होना चाहिए और अगर किसी दॉक्तर लेकाया कि कट सिस्टम नहीं होता मैं भी इसको मानने को तयार नहीं हूँ आपने बहुत बडा स्टम यह इसमें पास्युक्ते बेपलों समयुप्ते सिस्सटम यह थे आपना को जो आपने इसवी पर कि्मिर्वाट को जाणufficient को मैं यह नहीं एक st reviewed में जए मृद्ध के बारे मैं आपको बता बारे में आपको पीमिरि इसमें नहीं जहांग जाई कि दो झाम हुआ जागे दॉन यह पर किस देट का झिख़ collar a āसु मेरी बात सुनि कि जेर्च मैडिसिन का जो आपने मुढदा उठाया है। आपने काहते मैंने अपने शोपे काहते जन्रे मेडिसिन कर नाम क्यों लिख धे ये मैंने शोपे कहा ही नहीं मैंने सिर्फ इतना कहा कि जो डॉक्टर समिच शर्मा ने हमें बताया कि जेनरिक मेडिसिंस बहुत कम दामे में मिलती हैं तो हमने एक रिक्वेस्ट की है कि जैसे राज़सान सरकार जेनरिक मेडिसिंस की दुकाने हर जगा खोल रखी उन्होंने वैसे और राज़से में सरकारें और ऐसी दुकाने खोलें इससे आपको क्या आपती है बिल्कुल नहीं है हम चाहते हैं हम कहते हैं जिल्ली के अंदर पूरे इंडिया में हर जगा में अगर जवाईया लिखती है तो जवाईया अगर पूरे में चाहिए जोड़सान कर रहा है नश्रा हम चाहिए की नेशनल कंट्रोल प्राय्सिंस की अप मतलब मेरी बातों से सहमत है क्योंकि मैंने का है कट पैक्टिस गलत हैं कमिशिंज गलत हैं और जितना हो सके जनरिक मेडिसिंज बिकें तो ज्यादा तर आम इंसान के लिए कम्ति पाइडा हैं जितने भी जैसे मेडिकल डॉक्तरों को अलाओ नहीं है तो कॉर्परेट हस्पिटाल अगर अगरेटाइजिंग बन करेंगे तो अटोमेटिकली सिस्टम अपने आप इंपरू हो जाएगा अगर आपके अगर नहीं से क्वालाइज कि क्यों तो इसको आट रूपे की पास और रही है वे सिस्टम गजेगे बड़ाय जो आप तर उठाया था इस्टम अगरेज को फिटी साइट तो अपर इसको अट पास नहीं था पास कर रही है बताते हुए कि हेमा मालनी जी सुनील गवासकर जी हमारे ब्रैंड अबस्टर है इंडियन मेडिकल एस्सेशन थी जिसने पहला कदम उठाया था पी एंडिटी एक लाने का क्योंकि हमने देखा कि फीमेल्स की रेशो कम हो रही है जी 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 जो कदम था ये इंडियन मेडिकल इसके प्रफेशनल डॉक्टर्स ने उठाया था जहां तक दवाईयों की बात है जन्री की बात हम कई बात गवर्मेंट को लिख चुके कि जन्री अच्छी दवाईयां मिलनी चाहिए जी तूनी सरकारी हॉस्पिटलों में मिलती सबसे पहले चुरू होना चाहिए और एक न करते हैं कि आप दिखाईये लेकिन आप दोनों पहली दिखाईये और उसमें जादा अच्छे डॉक्टर्स हैं जिनका जो प्रफेशनल है यहां पर हिंदुस्तान में विल्डम बना यह है कि यहां पर जोलाचाप डॉक्टर भी है उनकी संख्या कहीं जादा है और प्रफे को आया था उस दिन शाम को स्टार टीवी में जो प्रोग्राम दिया था उसका नाम रखा था शैतान या भगवान मैं यह कहता हूं कि डॉक्टर भगवान थे हैं और रहेंगे कुछ शैतान है उनको निकाल जे बार्फे को उन शैतानों के वज़ा से बागी सारे भगवान जो डॉक्टर के रूप में उनको शैतान मद बोलो तो जो शाम को आप पर जो प्रोग्राम आट बजे का उस जिन का आया था उसमें था एडिंग डॉक्टर जिगा भगवान के शैतान है जहां तक नहीं बवाईयों के बार्फे को निकाल जे बार्फे को दो डॉक्टर आपसे दो तीन चीज़ें कहना चाहूंगा एक तो यह बार दोराओंगा आपसे कि हर दफा हमने बार बार जिकर किया है कि अच्छे डॉक्टर मौजूद है इस प्रोफेशन में और हम उनको सलाम करते हैं जो अच्छा काम कर रहे हमने बार बार इसके बारे में बातचीत की है मैं आपको बताओं कि आपने जैसे कहा कि जो डॉक्टर गलत काम कर रहे हैं उनको आप चाहते हैं कि वो हड़ जाए इस प्रोफेशन से हम आपको इसमें जरूर यकीनां सपूर्ट करेंगे और मैं आपको बताओं कि जहां तक हमारे शो का सवाल है हमारे शो पे हमने ज्य पॉइंट फॉर परसेंट जो है वो हेल्थ केर में जा रहा है तो उन्होंने इस बात पे टिपनी दी और हम भी इस बात से सहमत हैं कि हेल्थ केर हिंदुस्तान में समाज में एक एहम मुद्दा होना चाहिए हर इंसान के लिए तो हम चाहे वो हमारी सेंटर की सरकार हो केंड जियादा से जियादा खर्च जो हमसे आप टैक्सेज ले रहे हैं, जो हर चीज हम खरीदते हैं, उस पर कुछ ना कुछ टैक्स होता है, तो ये सारा जो पैसा हमसे सरकार इखटा कर रही है, तो उसका एक खास हिस्सा, कम से कम 6% ये 8% जैसे डॉक्टर गुलाटी ने कहा, वो ह पैसा हमारा हेल्थ केर में जाएगा, तो जाहर है हेल्थ केर की जो सुविधा है, वो बहतर होंगी, डॉक्टर भी जादा कमाएंगे, तो हम तो चाहते हैं कि ये एक, जो डॉक्टर गुलाटी ने हमें समझाया ये बात, जो आपके प्रोफेशन के हमारे साथ मौजूद है दॉक्टर गुलाटी आज, तो उन्होंने ये हमें समझाया, कि ये हमें जादा एहमियत देनी है हल्थ केर को, तो ये हम सरकार पे प्रेशर डाले हैं, जो हमने अपने शो के जरीए, ये एक्जैक्ली ये बात हमने सामने रखी है, दूसरी बात जो आप लोग जेनरिक मेडि कम से कम दामों में लोगों के सामने आए, तो ये तो जो दो मुद्धे हैं, ये यकीनन हमारी राज्य और केंदर सरकारों के साथ जुड़ी भी मुद्धे हैं ये, तो इन पे हमने खास रोश्मी डाली है, बलके हमारा सवाल है, हम हर हफते एक सवाल पूछते हैं, तो हमारा एहँए सवाले शंय यह यह और इसको लेकर पहल भी हुई है कई राज्जोंे इसको लेकर पहल हुई है जो ज engaged द्माय है उनको लेकर पहले है फिल्हाल के हम हुख रहे हैं लेकिं प्रेक के जब हम वापस आएंगे तो बहुत बड़ा खिलासा करेंगे खुद के उमरे स्वास्तमंत्रिक सचमें बचेते चछाह क्यार देला उस्थ लाग देला ओड़िया थिवानि केंद्रिय स्वास्त मंत्री क्या बता रहे है केंद्रिय स्वास्त मंत्री से जब हमने ये समाल पूछा कि सरकार क्या कर रही है लालची डॉक्टरों पर लगाम कसने के लिए तो क्या कहना था उनका सुनिये दॉक्तर पैसों के लिए इलाज लंबा ना खीचे बेवज़ा दबा ना दे इसके लिए सरकार क्या कर रही है तो उससे डॉक्तर का और हस्पाल का तो भला होता है लेकिन पेशिंट खास तो उसे जो गरीब है या मिडल क्लास है वो गरीबी की तरफ धकेला जाता है और ऐसे केसिस हमारे पास तकरीबन तकरीबन हर दूसरे जिन देश के इबन चेतरों से आते हैं दिनी से भी आते हैं और कई जगा हमें प्राइवेट हास्पिटल से उठा के डाक्टर ये मरीज को जो कि वहां इलाज नहीं करा सकता है उसको हमें आल इंडिया मेडिकल निस्चूट में या दूसरे गामट हस्पाल में भरती करना पड़ता है इसलिए हमने 2010 में पारलेमेट में बनई सब्सक्राइब कानून पास किया है क्लिनिकल एस्टेबिशमेंट एक्ट और इस क्लिनिकल एस्टेबिशमेंट एक्ट में बहुत सारी चीजें हैं एक national level पे हमारा council होगा, state level पे council होगी, district level पे council होगी और जो खुशी है ये कहते हुए कि national council का गठन अभी हुआ है और उसकी national council की पहली meeting आज शुरू होगी है जो district level का, जो हमारा clinical establishment का unit होगा, district level की council उसको head करेंगे collective, भी सी, फिर वो अपने district में जतनी हस्टाल है चाहे वो सरकारी हैं या private हैं, उनको देखेंगे कि जो उन्होंने registration कराई है क्या वो सही है या गलत है, एक तो वो देखेगा, और उसके साथ साथ ही ये जब categorization हो जाएगी national level पे, उसमें हस्टालों को ये भी बताया जाएगा ये हस्टाल में अगर ये ये विवारी है, तो operation करने की, दिल के operation करने की ये range होगी एक fix range की जाएगी, किड्नी का अगर operation होगा, तो इतना पैसा लिया जा सकता, एक उसकी range निर्धारत की जाएगी अगर गॉल बलेडर का operation करना होगा, तो एक निर्धारत range की जाएगी तो जो भी range निर्धारत की जाएगी, operation की या दवाईयों की, वो हर हस्टाल को, वो सरकारी हो, गार्मन्ट हो, या सरकारी हो, प्राइवेट हो, छोटा हो, या बड़ा हो, उसको अपने हस्टाल के सामने, वो हर भाशा में, वो लगाना होगा बोर्ड, कि फला चीज के लिए ये निर्धारत है, ये फिक्स किया गया है, रेट इससे ज़्यादा ने ले सकते हैं, और यदि अगर उस रेट से किसे ने ज़्यादा लिया, तो जो district level की committee है, council है, जिसको collector head करे हैं, वो उसके सामने शिकायद करेगा, और शिकायद करने के बाद, वो penalty देगा, और action दे सकत तो ये केंजे स्वास्त मंत्री का बताना कि एक council बनाई जाएगी, जो कि बताएगी कि rate list, rate list लगेगी अस्पतालों के बाद, स्वास्त मंत्री ने ABP News को बताया कि जो national council है, उसका गथन हुआ है, आज पहली बैठक भी हुई है इस national council की, और इसके बाद असर ये होगा कि rate list लगेगी अस्पतालों के बाहर, जहाँ पर बताया जाएगा कि इस operation का इतना खर्चा होगा, ये हर भाशा में आपको हार अस्पताल के बाहर लिखना होगा, आमर, क्या आपको लगता है इस से कुछ असर पड़ेगा? देखिए, पुछ लगता है कि हमें डॉक्टर गुलाटी से पूछने चाहिए कि इसका असर होगा नहीं होगा, क्योंकि वो इसमें जादा तजर्वे कारे हैं, क्योंकि हमारे पास medical council of India है, पर हमारे पास हर राज्जी में, जैसे माराश्टर medical council है, हर राज्जी में medical council मौज होगा, इस बिमारी का क्या उसे कुछ असर होगा? ड्रग्स के बारे, दिखे जो गवर्मेंट पिछले साथ साल में प्राइजिंग, जो ड्रग्स की प्राइजिंग है, उसको कंट्रोल नहीं कर पाई, और जो अभी 2011 में उन्होंने जो प्रपोजल रखा है, उसको अगर आप सुनेंगे तो आपको हसी आएगी, या आप हो जाएगे, आपको पता हो, गवर्मेंट ने क्या कहा है, कि ड्रग्स कैसी कंट्रोल होनी चाहिए, कि जो टॉप थ्री सेलिंग ड्रग्स होंगे, उसका एवरेज जो है, वो कंट्रोल प्राइज होगी, तो इसका मतलब ये है, कि अगर एक ड्रग्स की कॉस्त दो रुपे ह है, पर वो 40 रुपे में एक कंपनी बेच रही है, दूसरी 50 में बेच रही है, और तीसरी 60 में बेच रही है, तो उनका एवरेज 50 रुपे होगा, और वो कंट्रोल प्राइज होगी, ऐसी गवर्मेंट से हम ये उम्मीद निकर सकते हैं, दूसरी बात ये है, ये इतना असान है, और ये अपने काउंसिल बना दिया, आप क्या ये चाह रहे हैं, कि प्रफेशनल सेटेस के ओपर प्राइज कंट्रोल रखेंगे, पर आप ड्रग के ओपर प्राइज कंट्रोल लाईए, फिर हम उसकी बात करेंगे, जी, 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 जी के के अगरण के अगालान के इसकी इस पर अगल बात है, जो आज तक कभी होने नहीं है, इसमें इसमें टैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, क्योंकि है एक स्टेट मेठर है, हर स्टेट अपने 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 अगर प्राइजी बनाएगी तो उनिफ़ामिटी नहीं होगी, आज भी सीजी एच झे एच के अंडर अगर आप चाहते हैं कि हमारे को डॉक्टर पुरा रेट कंट्रोल भी लाना है तो लीया ये लेकिन वाइए अगर बाइपस करेंगे गिद्मी का इतना रिंबस करेंगे इसका इतना रिंबस करेंगे ये तो अलड़ी है अगरवाल को नहीं लगता कि इससे कोई असर होने वाला है लेकिन अब समय हो गया है एंजियो के सदसे हमारे साथ मौजून है उन्हें चेक देने का तो पिछले पाश तन में जुराशी खटा हुई है वो मैं आपको बता जो और हमारे साथ उससे पहले मैं डॉक्टर अगरव कोशिश की है हमने ये कोशिश की है कहने की कि एक तो हम लोग जीडीपी में ज़्यादा सजादा खरच करें हेल्थ केर पे दूसरा हम पबलिक मेडिकल कॉलेजिज और खोलें ताकि यंग्स्टर्स को जगा मेले आसानी से बगएर इतने बड़े-बड़े कैप्टेशन फीक तीसरा हमने ये कहने की कोशिश किये कि जेनरिक मेडिसिंस की जो दुकाने हैं वो ज्यादा तर खुले हर जगा खुलें तो अगर आप लोग जो इतने सीनियर डॉक्टर्स हैं अगर आप लोगों को लगता है कि ये चीज़ें हमने सही कही है शो पे और इस से हेल्थ केर को फाइदा होगा कॉमिन मैन को फाइदा होगा तो आप लोग क्यों आपके असोसेशन क्यों नहीं आगे बढ़के इस चीज़ को सपोर्ट करती है कि जेनरिक मेडिसिंस ज्यादा से ज्यादा सरकार लाए जीडिपी पे हम ज्यादा खर्च करें और हम गवर्मिंट के मेडिकल कॉलिज ज्यादा से ज्यादा खोले अगर आप लोग शी से सहनत है तो आप अपने असोसेशन से बात करिए अगर आज मैंने सोचा था कि यदि आपको खुलासा कर रहे हैं तो शैद वो खुलासा करेंगी कि मैंने जीडिपी जो नेक्स टाइम होगी 1.5-6% होगी यह हमारे चार पांच कई सालों से हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं जैर्मीक द्वराइस के लिए ज्यादा सब्ते गरते पर हमारा साथा देगे इस काम के लिए यह जोगाए कि तो लोग पैसे खिला खिला के इसमें करप्शन आएगा और दूसरा सवाल जो हमारा जो है कि उन्हों ने का है कि जन्रिक दवाईयां का जन्रिक दवाईयां सरकार एक मिनट में लाउ पास कर सकती है कि ये दवाई को प्राइस कंट्रोल कर दीजी जैसे गुलादी साब ने का जिस इन प्राइस कंट्रोल हो जाएगा साधिक दवाईयां जो है ये प्राइस में मिलेंगी आज आप एक दवाई पे 100-100 कमपनियां अगर दवाईयां बेच रही है और हर एक दवाई अलग-अलग है डॉक्र को कैसे बचा लड़गा क्या मेरे पास कोई सिस्टम है जा सरकार इंफर्म करती है कि कौन सी दवाई कितने की मिलनी चाहिए जा सरकार की डूटी है कि हमारे को इनफर्म करें और सरकार अगर MRP प्राईज 50 रुपे लगा रही है तो क्यों लगा रही है तो रुपे की दवाई का वो 50 रुपे का MRP क्यों अलाओ कर रही है अगर हम जेनरी बिखते हैं तो कैमेस दवाई कौन सी बेचता है अनब्रेंडेड लेकिन सी अमारे की प्राईज पे वो क्यों अलाओ करना चीए तो इस दुटर अगरवाल मेरा आप पर यह कहना है तो पालिसी बिदली होगी इसमें हम डॉक्टरों को ब्लेम लेका सकते तो एक दूसरा और टेजिकल अस्टर्शन दिल के साथ हैं डॉक्टर गुलाटी भी सहमत है इन चीजों से हैं तो हम लोग मिलके क्यों नहीं हम जाते हैं अपने सरकार के पास मैं वक्त लेता हूँ डॉक्टर गुलाब नभी अजाद जी से उनके सामने हम जाके मिलते हैं हम आपको एंडिकल एकोसेशन दो प्रभाटि भी आपको समर्थन गुलाटी प्रसन दिल्स लेकिन डॉकर सेष्यल कई आपको नमर जरूर दे रहेंगे और समर्थन चाहते हैं कि आप भी उनके साथ जाएं और आप पढ़ी दिलको मैंने यह शो किया कि हमारी इंटेंशन अमीर साथ प्रफेशनल डॉक्टर्स हैं हमारी इंटेंशन बिल्कुल ठीक होती है हमारा दिल अपने मुरीज करी जल्दी से जल्दी ठीक होती है अब बहुत बड़ी बात हासल हुई है इस शोपर अभी आमर की आपका साथ देंगे डॉक्टर अगर्वाल भी और डॉक्टर नरेंड सैनी भी और जो इंडिन मेडिकल अस्योसियेशन है उसके साथ आमर खान जाएंगे और स्वास्त मंत्री से मिलेंगे और डॉक्टर मेरेंड सैनी जो हमारे साथ याप पर मौजूद है उन्होंने भी काई कि वो आमंतृत करेंगे आमर खान को आमर खान भी समय निकालेंगे तो ये इस वक्त इस शो के जरीए एक एहम और एक बहुत बड़ी बात निकल कर सामने आई है M.A.B.P. News पर जिस पर आमर खान के साथ Indian Medical Association जो है वो चाते कि आमर खान उनके साथ आए और स्वास्तमंठरी से जाकर मिलें तो तमाम मुदे स्वास्तमंठरी के सामने उठाए जाए जाए घृ靂 आमर झात बड़ी आजाए जे बहुत आगे सामने उनके साथ जाए गे वाँ यूश को खीजिए कैसे हमड़ों है अपच्छीन हो शर। अपच्छीन है। शच्छीन मुष्छ तबीधन को चाहँ जाओ यह क्यालकेटा में लोगोवन होक्तिकीन है वाँ हमारी टीम लेहां वजिद घ्या है कुछ नहीं पिसके का प्रिषुट्स प्रिशड एलस्टेश्ट की हूँ यह दिया प्रिषु देख द닌का लेकर आपा प्रिषु एलस्टेश अधर नियुंग भीजिज फिए घडिटर्स, अजैश्व जमेड़ फितार्स्दिश्टुन करें थे रेक्राइब रुकाश्यू वांड़ झीयों टार्षिंट करते क्या थाइप देट गूट बढ़ार ग। क्या रखेस्ट था हमारम जुक में एक री तर्षापट्टा थे लिवट या रहेुआ वगाँ जुट चीमित्त हैं जूकित्टों ऑल शट प्रुंटर की जो मदद हुई है पिछले पांच सेन के दोरान लेकिन अब रवीबात को सुभा 11 बुजे स्टार प्लस पर होगा सत्यमेव जयते एक नए मुद्वे को लेकर आएंगे आमिर खान नया मुद्वे को लेकर आएंगे आमिर खान नया मुद्वे को आप बताएंगे वह तो आसर एन न्यूस पर रात आट मजे शुकुरवार को एबीप माजहा और एबीपी न्यूस पर आप शुकुरवार रात आठ मजे देख सकते हैं असर सत्यमेव जयते का सर और आमर हमारे साथ यहां अबिपी न्यूस और एबीपी माजहा पर मौजुदोंगे अगले आप देख रही हैं AVP News आपको रखे आगे